हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूं सब लोग ठीक होंगे। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण पिछले साल लगभग जो रहा एक टॉपिक Green Hydrogen या हाइड्रोजन एज अ फ्यूल, या भारत के नज़रिए में यदि हम लोग देखें तो भारत में जो रिसेंटली Green Hydrogen से संबंधित पॉलिसी आई या Green Hydrogen के लिए मिशन जो है वो लागू किया गया भारत में, तो क्या इसका मकसद है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि पढ़ते समय हम कई बार नोट्स भी बना लेते हैं, लेकिन हमें कुछ बेसिक्स ही नहीं पता होता है कि हाइड्रोजन क्या है या हाइड्रोजन को कैसे इतना फ्री एलिमेंट होने के कारण या इतना लाइटर एलिमेंट होने के कारण उसको हम हमारे डेली यूज में कैसे ले आते हैं, इसका एप्लीकेशन पार्ट क्या है। मतलब मैं कुछ ऐसी, मुझे पता है कि ऑलरेडी बहुत सारे लेसन्स आप लोगों ने देखे भी होंगे, लेकिन डेफिनेटली इसमें कुछ आपको बेसिक जो है उस पर बहुत ज़्यादा चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। एप्लीकेशन पार्ट पे हम थोड़ा सा फोकस करेंगे। दूसरी बात, जो प्रोडक्शन ऑफ हाइड्रोजन है, क्योंकि प्रैक्टिकली हाइड्रोजन को जरा हम ऑब्जर्व करेंगे तो देखेंगे कि ऐसे नॉर्मली आपको वायुमंडल में मिलना थोड़ा सा क्या है, कठिन हो जाता है, कहीं ना कहीं किसी दूसरी गैस के साथ मिलती है, ये काफी लाइटर गैस होती है, इसलिए जब एटमॉस्फेयर पढ़ा जाता है तो एग्जॉस्फियर में हमें देखने को मिलती है। जी हाँ, कि एग्जॉस्फियर में बिल्कुल लाइटर पार्ट जो है हाइड्रोजन हीलियम का, वहां तो वहां से तो लेकर नहीं आ सकते आप, तो यहाँ भी किसी दूसरे गैस के साथ यदि ये कनेक्ट रहती तो उसको कैसे हम उसका प्रोडक्शन करते हैं, कैसे उसको अलग करते हैं, तो इन सब तरीकों से। तो कैसे Green Hydrogen वर्ड आ गया, हाइड्रोजन से ग्रीन क्या होता है, और भी अलग अलग कलर के कोई हाइड्रोजन नाम, कलर कोडिंग यूज होती है क्या, तो बहुत कुछ चीजें आप लोग सीखोगे, ठीक है। तो थोड़ा वीडियो लंबा रहेगा, लंबा इन द सेंस की इंफॉर्मेशन कंपेरेटिवली ज्यादा मिलेंगी आपको, सो बने रहिएगा एंड तक। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। इसके साथ साथ जो है Unacademy पर डेली शाम को सात बजे स्पेशल क्लास ले सकते हैं। Unacademy all India prelims mock test अब ऑफलाइन भी आप लोगों के लिए अवेलेबल है twenty fourth of April को, बाकी ऑनलाइन भी आप लोग दे सकते हैं। इसके साथ साथ Unacademy ने अब नोट्स के साथ साथ प्रीलिम्स बुकलेट्स की जो मतलब एक तरह से प्रैक्टिस बुकलेट्स हैं क्वेश्चंस की टेन थाउजेंड एमसीक्यूज वाली, वो भी लॉन्च कर दी हैं। तो अब यदि आप Subscription लेते हैं Plus और Iconic कुछ ही दिनों में, तो ये आपको साथ में मिलने वाली है। दो साल के Subscription में एक साल का एडिशनल एश्योरेंस Unacademy दे रहा है, यदि आपको और एक साल पढ़ना है तो you can use the code S G Y T live, इस कोड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और नए बैचेस जो चालू हो रहे हैं वो सत्ताईस अप्रैल से प्रारंभ हो रहे हैं, ठीक है। अब बात आती है सबसे पहले हाइड्रोजन की। तो देखो कुछ बेसिक्स, बेसिक्स मतलब इतने बेसिक्स की मतलब पता होना चाहिए हमें, है ना। जैसे हाइड्रोजन हम बात करते हैं, नो डाउट केमिकल एलिमेंट है, बचपन से एक पीरियोडिक टेबल पढ़ा है, उसमें सबसे पहले हाइड्रोजन से शुरू करते हैं हम लोग। तो जिसका एटॉमिक नंबर वन है ये हमें पता है विद द सिंबल एच, ठीक है। नो डाउट लाइटेस्ट एलिमेंट है अपने आप में, काफी ज्यादा हल्का है, और इतना ज्यादा हल्का है मैंने आपको बताया था कि या तो वो किसी गैस के साथ संलग्न होकर मिलेगा या फिर हमें वायुमंडल में बहुत ही हाइट पर मिलेगा, एकदम लाइटर पैटर्न पे, बहुत ज्यादा ऊंचाई पर, ठीक है, एग्जॉस्फियर जो बाह्यमंडल होता है उसमें। इसके बाद में यदि हम लोग बात करें तो नॉर्मली स्टैंडर्ड कंडीशन यदि हाइड्रोजन की आप देखेंगे एज अ गैस, तो ये डायटोमिक मॉलिक्यूल से मतलब H2 की स्थिति में दिखाई देता है, मतलब दो आपको एक कंबाइंडली पैटर्न जो एटम के वो दिखाई देते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ जो है अपने आप में नो डाउट ये colourless, odourless, tasteless, non toxic and highly combustible. अब नो डाउट ज्वलनशील की स्थिति में भी आपको देखने को मिलेगा, ऑर्डरलेस है, टेस्टलेस है। देखो ये बातें मैं क्यों कह रहा हूं, आप on the basis of previous year question papers UPSC ने अक्सर बेसिक पर फोकस किया है। मैं कुछ ऐसी ऐसी चीजें बताऊंगा जो शायद डायरेक्ट एग्जाम में मिलती है, फिर एग्जाम में आने के बाद समझ में आता है कि यार इसको मैं पढ़ लेना था, ठीक है। सो, कुछ कुछ चीजें नोट डाउन करनी हो सकती है। अच्छा दूसरी चीज क्या है, बड़ी साइंटिफिक चीजें हैं, एक्सपेरिमेंटल लेवल पर हैं, तो इतना लेबोरेटरीज में जाके हम नहीं पढ़ सकते, लेकिन टर्मिनोलॉजी से वाकिफ जरूर हो सकते हैं। एक एक बार उनको हम पढ़ के रखेंगे और एप्लीकेशन पार्ट को बहुत अच्छे से लिख के रख लेना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट वन इज, मतलब अभी सिर्फ मैं आपको हाइड्रोजन के बारे में बेसिक ज्ञान दे रहा हूं। स्टेट पीएससीज हो सकते हैं कि इस रूप में जाग जाएं कि साल भर हाइड्रोजन की बात करिए तो हेनरी कैवेंडिश नाम के जो व्यक्ति हैं उनका नाम आ जाए एग्जाम में कि जिन्होंने सबसे पहले रिकॉग्नाइज किया था हाइड्रोजन गैस को, तो एक ये सवाल अपने लिए याद रह सकता है, ठीक है। तो बेसिक बातें मैंने करी है कि काफी ज्यादा लाइटेस्ट है एटॉमिक नंबर वन के साथ, हेनरी कैवेंडिश वगैरह, इनका नाम हम लोग कम से कम याद रख सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि हाइड्रोजन एज अ गैस, इसका इस्तेमाल तो हम बाद में देखेंगे, पहले प्रोडक्शन कैसे किया जाता है, मतलब इसको लिया कैसे जाता है। सबसे पहले हम बात करें इसके प्रोडक्शन को लेकर, और प्रोडक्शन जब हो जा रहा है तो इसका इस्तेमाल फिर कहां हुआ, ठीक है, और फिर ये Green Hydrogen का कॉन्सेप्ट कैसे आया। फिर हम देखेंगे कि इतने सालों से भी तो प्रोडक्शन किया जा रहा था, क्यों किया जा रहा था वो भी देखेंगे, पर ये अब अचानक Green Hydrogen जैसे टर्म कैसे आ गए इसके, ठीक है। तो सबसे पहली बात होगी हाइड्रोजन के प्रोडक्शन की कि हाइड्रोजन बनता कैसे है। चार मेन मतलब सोर्स जिसको आप कह सकते हैं, ठीक है, four main sources for the commercial production of hydrogen. It means that कि हाइड्रोजन का इस्तेमाल जो है वो अभी भी किया तो जा रहा है, ठीक है, ध्यान से सुनना, और मतलब इसका प्रोडक्शन हो रहा है तभी तो किया जा रहा है। अब यदि हम लोग देखें कि कहां से इसको हम लेकर आते हैं, तो देखो मैंने थोड़ी देर बेसिक चीज याद रखो कि हाइड्रोजन किसी ना किसी चीज के साथ रहेगा, जुड़ा रहेगा, उसको हमें वहां से हटाना है। जैसे पानी H2O बोलते हैं, तो हाइड्रोजन अलग करना है तो ऑक्सीजन को मुझे अलग करना पड़ेगा, फिर मुझे जो है कुछ दूसरी प्रोसेस अपनानी पड़ेगी इलेक्ट्रोलिसिस की, वो शायद वो चीज को अलग कर दे। तो मतलब हाइड्रोजन किसी के साथ है हमेशा और उससे मुझे उसको अलग कराना है, ठीक है। अब जैसे नेचुरल गैस यदि हम लोग देखें, नेचुरल गैस प्राकृतिक जो गैस है, मान लो मीथेन है, CH4 formula देखोगे आप तो CH4 में भी कार्बन के साथ बैठा हुआ है, ठीक है। तो हाइड्रोजन को अलग करना है तो मुझे फिर से कुछ प्रोसेस अपनानी पड़ेगी। ऐसी ऑयल वगैरह भी है, पेट्रोलियम है, फॉसिल फ्यूल है, कोयला है, और इलेक्ट्रोलिसिस, इलेक्ट्रोलिसिस जो प्रोसेस होती है जिसमें नॉर्मली अभी मैं ये सब प्रोसेस हालांकि थोड़ा सा बेसिक आइडिया आपको दे दूंगा तो इसकी चिंता ना करें। तो नॉर्मली यदि हम लोग बात करें तो ये तीन चार चीजें ऐसी हैं जहां से हम ये कह सकते हैं कि हाइड्रोजन का प्रोडक्शन किया जाता है, ठीक है, मतलब सोर्स है ये। तो अब अपने लिए प्रीलिम्स में एक एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो कन्वेंशनल मेथड जो है हाइड्रोजन प्रोडक्शन के वो क्या है।
अब हमें, हमने तो क्या किया, साल भर में पूरे मिशन वगैरह पढ़ ली, पॉलिसी पढ़ ली, और ये बेसिक ही नहीं पता कि ये कहां से हाइड्रोजन का प्रोडक्शन करते हैं हम लोग। और इन बातों पे इस तरह के क्वेश्चन अक्सर पूछेंगे, तो ध्यान रखना। नेचुरल गैस लगभग लगभग 50% के आसपास जो प्रोडक्शन किया जाता है हाइड्रोजन का, उसका सोर्स जो है वो नेचुरल गैस है, ठीक है। उसके बाद में ऑयल, उसके बाद में कोयला, उसके बाद में electrolysis. Next one is fossil fuel are the dominant source of industrial hydrogen. Hydrogen को बनाने के लिए जो फॉसिल फ्यूल्स हैं वहां से ये बनाया जाता है, ठीक है। कैसे बनाया जाता है, इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस क्या होती है वो मैं सब सिखाऊंगा, ठीक है। और कुछ शब्द मैंने हिंदी के भी आगे लिख दिए हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी। तो अभी इस पूरी स्थिति से आपको समझ में आ गया कि हाइड्रोजन प्रोडक्शन किया जाता है, ऐसे डायरेक्ट नहीं ले सकते आप, और वो कहां कहां से हम लोग कर रहे हैं, तो ये चीज, ये सीक्वेंस आप याद रखेंगे। नाउ ऐसा क्यों इतना सब कुछ जो है, तो देखो हमें मालूम है कि हाइड्रोजन जो है उसको आप या तो गैस या लिक्विड के फॉर्म में स्टोर कर सकते हैं। ये एक, एक नॉर्मल इंफॉर्मेशन आप याद रखिए कि hydrogen can be stored physically. जी हाँ, उसको आप गैस और लिक्विड के रूप में रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद में नो डाउट उसको यदि गैस के फॉर्म में रखना है तो ये बहुत ज्यादा हाई प्रेशर की आवश्यकता लगेगी, हाई प्रेशर टैंक्स लगते हैं इसके लिए। ये सब मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जो आगे इंफ्रास्ट्रक्चर हमें क्रिएट करना होगा फॉर द हाइड्रोजन, क्योंकि अब मान लीजिए कार ही चलानी है आपको, वैसे आज हम ये भी देखेंगे कार्स कैसे चलती हैं हाइड्रोजन से, ठीक है। मतलब हाइड्रोजन जो फ्यूल सेल होता है उसकी वर्किंग पे मैं बताऊंगा, लास्ट तक थोड़ा सा आपको बैठना पड़ेगा, चीजें डेफिनेटली कुछ ना कुछ सीखोगे आप। तो storage of hydrogen as a gas यदि हम बात करें तो हाई प्रेशर टैंक्स की जरूरत लगती है हमें। ये अवेयरनेस दिमाग में रखोगे, ऐसा ऐसा चाहिए, कई बार UPSC इस तरह के सवाल पूछ सकता है। और दूसरी बात, यदि उसको लिक्विड में भी रखना है तो सर बहुत ही क्रायोजेनिक लेवल पे ले जाना पड़ेगा, मतलब बहुत ही ज्यादा कम तापमान। हम तो अक्सर हम लोग लिक्विड नाइट्रोजन बहुत क्रायोजेनिक सुनते हैं, लेकिन रॉकेट प्रोपल्शन वगैरह में भी कई बार आपने सुना होगा। ध्यान रखना माइनस टू फिफ्टी टू डिग्री तक पहुंचाना पड़ेगा इसको फॉर द लिक्विड. लिक्विड के यदि जो स्टोरेज बनाने हैं लिक्विड रिक्वायरमेंट्स के लिए, तो तापमान बहुत ज्यादा है। ये साइंस टेक के लेवल पे भी एक सवाल पूछा जा सकता है, minus two eighty two degree centigrade, ठीक है। लिक्विड नाइट्रोजन कितने टेम्परेचर की बात होती है, जरा आप कमेंट में भी लिख सकते हैं। तो स्टोरेज इसका लिक्विड गैस में किया जा सकता है, मतलब लिक्विड में या गैस में, लेकिन उसके लिए यदि आपको गैस में करना हो तो फिर हाई प्रेशर की जरूरत लगेगी, लिक्विड में जाना पड़ेगा तो बहुत ही लो टेम्परेचर्स में लेकर जाना पड़ेगा आपको, ठीक है। बेसिक याद रखना है। कहां से प्रोडक्शन कर रहे हैं हम लोग, तो प्रोडक्शन कहां से आएगा, तो नेचुरल गैस से आएगा, मतलब हमें किसी के साथ है उसको अलग करना है, सिंपल सी चीज है। अब बात आएगी कि सर प्रोडक्शन मेथड्स क्या है, यहां से बनेगा सर प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन बन सकता है कि प्रोडक्शन के मेथड्स के सिंपल नाम लिखे हैं, हमें पता ही नहीं चल रहा है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पूरी प्रोसेस जा, जाके पढ़ना है अपने को, जनरल अवेयरनेस कम से कम थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया रहे। उदाहरण के तौर पे मैंने आपसे कहा था कि जैसे मान लो फॉर एग्जांपल नेचुरल गैस के बारे में बात करें, नेचुरल गैस क्या है भैया? मीथेन, मीथेन का फॉर्म रहता है उसमें सी एच फोर। अभी मैं यही समझा रहा था आपको कि ये हाइड्रोजन जो दिख रहा है ना आपको सी एच फोर में, ये किसके साथ है? देखो कार्बन के साथ है, मतलब इसको मुझे हटाना है, ठीक है। तो अब मैं बात कर रहा हूं प्रोडक्शन कैसे किया जाता है। मैं एकदम बिल्कुल धीरे धीरे आपको सब Green Hydrogen तक लेकर जाऊंगा, क्यों ये समस्याएं हैं, ये क्यों एक तरह से फिजिबल मेथड नहीं है आज के टाइम पे। एक बिल्कुल समरी बता देता हूं कि जितने भी प्रोडक्शन मेथड मैं बता रहा हूं ज्यादातर, ज्यादातर कार्बन एमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मतलब ये ग्रीन जो एक तरह से आप कह सकते हो सीओ टू एमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, मतलब ये एक तरह से पॉल्यूशन को बढ़ावा दे रहे हैं। तो आप एक तरफ हाइड्रोजन ले तो रहे हो, प्रोडक्शन तो कर रहे हो, लेकिन एक तरफ जो पेरिस एग्रीमेंट में की गई चीजें, जो की गए वादे, या मान लीजिए अभी जो रिसेंटली मोदी जी ने कह के आ गए कि भैया हम लोग जो है 2070 तक या नेट जीरो का एमिशन की बात जो करके आए, तो उनके टारगेट्स को लेकर ये कुछ क्वेश्चन मार्क है ना कि इंडस्ट्री लेवल पर भी आप ऐसी चीजों का आज भी निर्माण कर रहे हो, ऐसी चीजों का फॉर्मेशन कर रहे हो जो इनडायरेक्टली एटमॉस्फेयर में प्रदूषण की मात्रा को बढ़ा रहा है। तो सी एच फोर को हटाने के लिए अब देखो मीथेन, अब यही है स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग। अब ये प्रोसेस क्या होती है, कैसे कर रहे हैं, इसमें परेशान बिल्कुल नहीं होना है, बस नाम थोड़ा सा याद रखना है कि स्टीम जनरली यदि हम बात करें तो ये जो मीथेन रिफॉर्मिंग प्रोसेस है वो किसके लिए यूज करते हैं हम लोग, ऐसा सवाल आ गया मान लो एक स्टेटमेंट में, अब पहली बार पढ़ रहे हैं अपन तो पता ही नहीं चल पा रहा है क्या है। तो स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग में एक्चुअल में अभी आप फिलहाल आप पढ़ने के बाद तो सुन ही लिया है आपने, तो इसको एटलीस्ट याद रख सकते हो कि हाइड्रोजन प्रोडक्शन में इसकी प्रोसेस है। होता कुछ नहीं, बहुत सिंपल सी चीज है। इसको ही क्यों मैं इतना एक्सप्लेन कर रहा हूं सर? करेंटली सबसे सस्ता चीपेस्ट प्रोसेस है मान के चलिए हाइड्रोजन को बनाने के लिए। करते क्या है, लगभग nearly 50% of the world's hydrogen being produced by this method. इस मेथड में क्या होता है, जनरली जो आपका मीथेन है सी एच फोर, जी हाँ, इसको एच टू ओ के साथ, वाटर के साथ मिलाने के साथ, अब जैसे अब ये रिएक्ट करेगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड यहां से रिलीज होगा और नो डाउट मुझे यहां हाइड्रोजन मिल जाएगा। आगे ये प्रक्रिया रुकती नहीं है आगे, और जनरली ये उसी का एक इमेज है पूरा, ये पूरी प्रोसेस का मैंने बताया, लेकिन मैंने कहा ज्यादा टेक्निकल उसमें जाने की जरूरत नहीं है। सेकंड स्टेज में भी जाओगे तो वापस जो सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड है जो रिलीज हो रहा है उसको आप फिर से वाटर के साथ रिएक्ट करवा के देख रहे हैं तो फिर एच टू फिर मिल रहा है आपको। मतलब दो बार आपको हाइड्रोजन मिल तो गया है, हाइड्रोजन प्रोडक्शन तो करा दिया, लेकिन एट the end आप देख रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड एमिट कर रहे हैं आप। मतलब हाइड्रोजन प्रोडक्शन हो तो रहा है, हाइड्रोजन मिल रहा है मुझे, अब इसका एप्लीकेशन कहां यूज होगा वो मैं बता दूंगा, पर प्रोडक्शन के दौरान एक बात ध्यान रखनी है आपको कि कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन कर रहे हैं आप, और कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन कर रहे हैं तो फिर ये एक तरह से पर्यावरण के लिए ठीक नहीं है, तो इसीलिए इसको मैं Green Hydrogen नहीं कह सकता। इसका मतलब सर Green Hydrogen वो चीज है जो प्रदूषण ना करे अपने बनने पर। I repeat, क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनना। Green Hydrogen वो हाइड्रोजन है कि जब उसका प्रोडक्शन हो रहा हो, मतलब किसी चीज से वो अलग हो रही हो, जैसे मीथेन से ही अलग कराना हो मान लो एग्जांपल, तो उस दौरान उस दौरान जो है एक तरह से, या मान लो हाइड्रोजन बना ही रहे हो आप, तो उस दौरान एमिशन नहीं होना चाहिए, मतलब कार्बन रिलीज नहीं होना चाहिए, वो है Green Hydrogen. आप समझ में आ गई बात? तो इसका यह मतलब नहीं है कि इतने दिनों से हाइड्रोजन नहीं बन रहा था, बन रहा था सर, हाइड्रोजन बन रहा था, हम बना रहे थे ये वाली स्टीम मीथेन जो रिफॉर्मिंग प्रोसेस है वाटर के साथ रिएक्ट करवा के, लेकिन द थिंग इज कि एमिशन इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का हो रहा था। तो अब इस पूरी पिक्चर में अपने क्या याद रखना है कि जो सबसे ज्यादा फेमस तरीका है, एटलीस्ट उसको हम एक दो बार तो पढ़ ही सकते हैं, स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग दो तीन बार पढ़ोगे अपनी प्रिपरेशन में सामान्य तरीके से आ जाएगा कि भाई इसका संबंध हाइड्रोजन से है, ठीक है। एक और होता है सर मीथेन पायरोलिसिस, ताप विघटन जो कहते हैं हम लोग, मीथेन ताप विघटन। अब इसमें जनरली टेम्परेचर या आप तरह एक तरह से कह सकते हो ऑक्सीजन की एब्सेंस में ये सब चीजें की जाती हैं। मत जाओ डिटेल में, ज्यादा आवश्यकता नहीं, लेकिन नाम याद रखो कि ये एक तरीका हो सकता है हाइड्रोजन प्रोडक्शन करने का, लेकिन इनडायरेक्टली ये इतने सस्टेबल, सस्टेनेबल नहीं है। अब Green Hydrogen कैसे डेवलप होगा वो मैं सिखाऊंगा। तो एक तरीका आप लोग steam methane reforming, methane pyrolysis, कल को एग्जाम में आ जाए क्या मीथेन पायरोलिसिस से हम लोग हाइड्रोजन का निर्माण कर सकते हैं? हाँ जी कर सकते हैं। मीथेन दिया आपने, मीथेन पायरोलिसिस में जनरली ये होता है कि जो सॉलिड कार्बन जो निकल रहा है वो एक तरह से जो एक तरह से रिमेनिंग पोर्शन है वो बच जाता है और हाइड्रोजन हमें मिल जाता है इसमें। पर द थिंग इज इसमें आपको हीट देनी पड़ती है। पायरोलिसिस मींस क्या होता है? पायरो मींस हीट, हीट दे रहे हैं आप। अब वो हीट यदि आपने मान लो किसी कोयले से दे दी या किसी दूसरी चीज से दे दी, तो इनडायरेक्टली इसमें भी तो आपने एमिशन किया ना, समझिए आप। पायरोलिसिस एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें हम लोग मीथेन को, मतलब एक तरह से मीथेन का निर्माण भी एक तरह से जब प्रोसेस डाल रहे हैं, मीथेन को इसमें प्रोवाइड करा रहे हैं, और पायरो मींस हीट, अत्यधिक तापमान पे चीजें कर रहे होते हैं, absence of oxygen is the keyword, oxygen वगैरह यहां इसमें होता नहीं है। अब कंबशन करा रहे हैं लेकिन उसके लिए हीट भी देना पड़ेगा, आप अपने हीट भी दी मान लो, तो हीट देने के बाद भी यदि मान लो जो सोर्स है आपका हीट का, या मान लो आपने इलेक्ट्रिसिटी से हीट दे रहे हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, और वो इलेक्ट्रिसिटी किसी कोयले वगैरह से बन के आ रही, तो भी तो इनडायरेक्टली इसमें यूज हो रही ना वो चीज, मतलब एमिशन जनरली इनडायरेक्टली तो कम से कम आप देखोगे तो ये तरीका सेफ नहीं रहा। मतलब मेरा ये कि आपको मीथेन पायरोलिसिस यहाँ क्या होता है उससे बेहतर है कि आप पहले याद रखो कि किसके अंतर्गत आ रहा है। तो कल को अपने से कोई पूछे कि हाइड्रोजन प्रोडक्शन में मीथेन पायरोलिसिस जैसा वर्ड है क्या? बिल्कुल है, ठीक है। कोयले से जैसे मैं बना रहा था, देखो इधर कोयले से भी जो है प्रोडक्शन किया जाता है, तो कोयले को जो गैसिफिकेशन मेथड से, मतलब जो उसका गैसियस फॉर्म में उसको लेकर आना, उसमें भी जनरली हम हाइड्रोजन को अलग निकाल देते हैं, तो ये भी एक प्रोसेस हो सकती है। प्लाज्मा रिफॉर्मिंग भी एक, ये फोर्थ स्टेज पे आते हैं हम लोग, लेकिन ये काफी डिटेलिंग है, इसको जस्ट मैंने इसलिए मेंशन कर दिया कि आप अपने नोट्स बना रहे हो तो प्लीज उसमें प्लाज्मा रिफॉर्मिंग भी आप लिख दीजिएगा। कॉन्टेक्स्ट अभी हमारा Green Hydrogen का है, अभी हाइड्रोजन के बेसिक्स बस मैं बता रहा था इसलिए मैंने इसको मेंशन कर दिया।
तो अब तक जल्दी से क्विकली रिवाइज करा लेते हैं। हाइड्रोजन है, किसी के साथ ही मिलेगा, ये साथ रहेगा और साथ के लिए हमें इसको हटाना पड़ेगा, तभी उसका हाइड्रोजन हम ले पाएंगे। अब वो हटाने के लिए हमें अलग-अलग प्रक्रियाएं हैं, लेकिन हटाने के लिए अलग-अलग प्रक्रियाओं में हमने देखा कि एक स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग प्रोसेस है, मीथेन पायरोलिसिस है, कोल गैसिफिकेशन है, प्लाज्मा रिफॉर्मिंग है, ये सारी चीजें हैं। इससे हम लोग, अ, हाइड्रोजन निकाल तो रहे हैं, लेकिन ये उतना सस्टेनेबल नहीं है क्योंकि इनडायरेक्टली कार्बन, कार्बन जो है एमिट कर ही रहा है, मतलब एक तरह से पर्यावरण प्रदूषण की स्थिति की तरफ जा रहा है, ठीक है। सबसे ज्यादा जो प्रोसेस यूज होती है वो स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग होती है। ये सब चीजें मैंने आपको लगभग बता दी, ठीक है। अब बात आती है एक तरीका और है पानी के साथ जो किया जा सकता है, and that is called as water. Water के साथ जो करते हैं हम लोग इलेक्ट्रोलिसिस, विद्युत अपघटन। भाई सिंपल सी बात है, ये बचपन से आप लोग सीखते आए हो कि मेथड्स टू प्रोड्यूस हाइड्रोजन, ये भी एक तरीका है क्या। कल को UPSC पूछता है कि इलेक्ट्रोलिसिस जिसको हम विद्युत अपघटन कहते हैं वो भी क्या एक तरीका है क्या, जिसमें बिना फॉसिल फ्यूल के यूज किए। मतलब देखो आप इस वाली पूरी चीजों में क्या बता रहे थे हम, गैस है, ऑयल है, कोल है, क्या है, सब मेजरली फॉसिल फ्यूल है, बट चार प्रतिशत ऐसी भी चीज लिखी हुई है जिसमें फॉसिल फ्यूल का कोई रोल नहीं है, मतलब डायरेक्ट है, सीधा पानी से बना रहा हूं मैं। पानी में क्या है सर, एच टू ओ है। आप इसको करंट डाल दे दीजिए सर, करंट देने से क्या होगा, अब आपको मालूम है कि इसमें यदि अब पानी है और इलेक्ट्रिसिटी यदि आपने दिया तो इलेक्ट्रोलिसिस से ऑक्सीजन अलग हो जाता है, हाइड्रोजन अलग हो जाता है। मतलब ये बचपन से पढ़ा हुआ होगा, कैथोड और एनोड, माइनस और नेगेटिवली चार्ज और पॉजिटिवली चार्ज, दो प्लेट यदि मैं डालता हूं इसमें तो हाइड्रोजन जनरली जो है इसके साथ कनेक्ट हो जाता है और ऑक्सीजन जनरली इसके साथ हो जाता है। कब? जब आप एक्सटर्नल पावर सप्लाई इसको दोगे। अब बिजली दे दी आपने, बिजली देने से देखो अब क्या हुआ, सुनो सुनो, हाइड्रोजन अलग कर रहे हैं हम, हमें हाइड्रोजन ही अलग करना है। अब तक हम कोयले, फॉसिल फ्यूल, मीथेन इनसे निकाल रहे थे, अब हम डायरेक्ट पानी से अलग कर रहे हैं। है तो हाइड्रोजन ना, हम किसी से भी अलग कर सकते हैं। तो अब हमने हाइड्रोजन अलग करने की सोची सर। अब हमने सोचा कि यार ये फॉसिल फ्यूल से नहीं करते हैं अपन, ठीक है, अब पानी है तो पानी से कर लेते हैं। तो पानी से आपने किया तो पानी के लिए आपको एनोड कैथोड की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि हाइड्रोजन जनरली जो नेगेटिव चार्ज से लग जाता है और ऑक्सीजन जो है पॉजिटिव से लग जाता है। अब इससे आपने अलग अलग कर दिया कि हाइड्रोजन बबल्स ये इधर आपको तरफ दिखाई देंगे और ये इधर जनरली ऑक्सीजन दिखाई देगा। कब? जब इसमें आपको इलेक्ट्रिकल चार्ज आपने जब प्रोवाइड किया, बिजली दी आपने इसमें, तब ऐसा हुआ ही। समझ में आ गई बात? बिजली देने के बाद हो सकता है कभी-कभी आपको इसमें जो है आ, कुछ एसिड्स वगैरह, कुछ सॉल्ट्स प्रोवाइड करना पड़े, क्योंकि कई बार आ, फ्रेश वाटर इतना आ, मतलब कंडक्टिविटी को जनरली आप देखेंगे तो या इतना डिफरेंस जो है नहीं ला पाता, इसलिए हमें जो है एसिड कहीं मिला देते हैं या इसमें आप सॉल्ट भी मिला सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो हमने क्या किया, हाइड्रोजन हमें अलग करना है, कर दिया हमने। इसमें भी ध्यान दो, एक चीज है, इसमें आपको हाइड्रोजन ऑक्सीजन को अलग करने के लिए करंट का सप्लाई देना पड़ा, और ये है सर बिजली। और बिजली आज के टाइम आप बनाते हो कोयले से, ठीक है, या मान लो कहीं भी किसी चीज से आप बना रहे हो बिजली, तो बिजली तो बन रही है ना, मतलब बिजली यदि कोयले से आ रही तो फिर भी ये सस्टेनेबल मेथड नहीं, क्योंकि आपने इनडायरेक्टली बिजली बनाने के लिए बिजली बनाने के लिए एमिशन करा, तो ये तो सही तरीका नहीं हुआ, ठीक है। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि इलेक्ट्रोलिसिस करा रहे हैं हम लोग, करंट दे रहे हैं प्लस नेगेटिव करके, और ऑक्सीजन अलग कर रहे हैं, H2 अलग कर रहे हैं, लेकिन ये जो बिजली आ रही थी ये कोयले से आ रही थी, ठीक है, थर्मल पावर प्लांट से आ रही थी, तो फिर ये सस्टेनेबल नहीं है सर। अब आती है बात Green Hydrogen की, कि यदि ये बिजली को मैं विंड मिल से ले आऊं, यदि ये बिजली को मैं सोलर पावर प्लांट से ले आऊं, तो फिर तो कहीं से कहीं तक कार्बन की स्थिति आई नहीं, कोई पोल्यूशन ही नहीं हुआ सर। और ऐसे हाइड्रोजन को मैं कहूंगा फिर Green Hydrogen. मैं रिपीट करता हूं, बहुत काम की चीज कही मैंने। आपने इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस में, मतलब पानी से आप हाइड्रोजन ऑक्सीजन अलग कर रहे हैं, पानी से आपने हाइड्रोजन ऑक्सीजन अलग करा। हाइड्रोजन ऑक्सीजन कैसे अलग होते हैं? नेगेटिव की तरफ हाइड्रोजन चला जाता है, पॉजिटिव की तरफ ऑक्सीजन चला जाता है। कब जाएगा? जब बिजली की सप्लाई दी आपने। अब तक बिजली की सप्लाई कोयले से बनी हुई बिजली से आप दे रहे थे, वो जो कि सही नहीं थी। अब आपने Green Hydrogen की व्यवस्था निकाली। ग्रीन का मतलब जो एक तरह से पर्यावरण से संबंधित सब कुछ सही हो, बिना कोई एमिशन के। तो मैंने क्या करा, मैंने ये करा कि इस बार बिजली जो इसके लिए यूज हो रही है वो रिन्यूएबल एनर्जी की दे दी, solar power plant, wind mill से दे दी। अब तो आप पूरी लिंक में मुझे बता दो कहीं पर भी कार्बन उत्सर्जन हुआ हो तो जीरो। इसको कहते हैं Green Hydrogen. समझ में आ गई बात, कोई दिक्कत? अब Green Hydrogen अपने पास आ गई सर। अब यही तो एक सबसे बड़ी बात है कि जिस तरह से हम इस पर फोकस कर रहे हैं रिन्यूएबल एनर्जी को, इसको हाइड्रोजन प्रोडक्शन से कैसे कनेक्ट कर दें। अब हाइड्रोजन प्रोडक्शन के बाद एक बार हाइड्रोजन प्रोडक्शन हुआ तो इसका जो एप्लीकेशन पार्ट है जहां हाइड्रोजन यूज हो रहा है अलग अलग, वो भी मेरे लिए सही हो जाएगा। पर्यावरण का जो नेट एमिशन है उस पर मैं कंट्रोल कर पाऊंगा, ठीक है। तो अब आप देखिए कि अब तक आप जनरली देखेंगे तो कोयले से इनसे सबसे बना रहे थे हम लोग, और इसमें होता क्या था, इसमें होता यह था कि सबसे बड़ा जो इशू है, सबसे बड़ा जो इशू था इसमें यह था कि कार्बन डाइऑक्साइड एमिट हो रही थी हर जगह। लेकिन मेरा Green Hydrogen का मेन उद्देश्य क्या है, net zero emission of CO2, ultimate goal मेरा ये है। उसके लिए यदि मुझे इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस करानी है कराइए, लेकिन जो बिजली आएगी वो रिन्यूएबल एनर्जी से आएगी, ठीक है। अब डर लगता है कि सर Green Hydrogen तो ठीक है, लेकिन ऐसे और भी तो हाइड्रोजन बोलते हैं हम लोग। तो जैसे मैं अभी आपसे कह रहा था कि कोयले से कोल गैसिफिकेशन मेथड जो होता है उससे मैं भी तो मीथेन निकाल ही रहा था अब तक, पर वो जो हाइड्रोजन होता है उसको हम ब्राउन हाइड्रोजन कहते हैं। ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना पड़ेगा आपको कि ब्राउन हाइड्रोजन क्या होता है। तो जो कोयले से लिग्नाइट जो कोल होता है, जिसको हम ब्राउन कोल भी कहते हैं कभी-कभी, उससे जो आप तक हाइड्रोजन निकाल रहे थे वो ब्राउन हाइड्रोजन होता है, ठीक है।
जो नेचुरल गैस मीथेन से जो निकाल रहे थे आप, स्टीम मीथेन रिफॉर्मेशन जो मैंने आपसे कहा था, वो हुआ ग्रे, ग्रे हाइड्रोजन। कल को डायरेक्ट यहां से ऐसे सवाल भी तो बना सकता है वो, बिल्कुल ठीक है। मतलब मेरा कहने का मतलब है कि ग्रे हाइड्रोजन का संबंध किस प्रोसेस से है, ब्राउन हाइड्रोजन का संबंध किस प्रोसेस से है, तो इस चीज को थोड़ा सा आपको याद रखना है, ठीक है। ब्लू हाइड्रोजन क्या होता है? ब्लू हाइड्रोजन मतलब नो डाउट आपने कई बार जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स से आपने बना तो लिया हाइड्रोजन, लेकिन उसका जो कार्बन है डायरेक्ट भले एमिशन नहीं किया, लेकिन उसको स्टोर कर लिया आपने कहीं पर टैंक में, वो स्टोर कर लिया कि इसको हम वेस्ट बाहर एटमॉस्फेयर में नहीं जाने देंगे क्योंकि ये एटमॉस्फेयर में जाएगा तो प्रदूषण करेगा, तो आपने स्टोरेज करना सीख लिया। पर एट द एंड एक लिमिटेशन है ना सर, स्टोरेज में फिर कहीं लीकेज के चांस हैं, किसी दिन कोई दुर्घटना हो गई तो नुकसान है सर, वो भी तो एक रिस्क है। तो ये भी स्टीम में ये सब कुछ है, लेकिन carbon capture is the keyword, ध्यान रखना। ब्लू में पानी वानी में मत ले जाना, नहीं तो इसको ब्लू हाइड्रोजन में कार्बन कैप्चर कर रहे हैं, इसमें क्या हो रहा था, एमिशन हो रहा था, एमिशन हो रहा था, निकल रहा था, ठीक है। अब इसमें आप कैप्चर कर रहे हैं, मतलब पर्यावरण में जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको दे नहीं रहे हैं, उसको कैप्चर वहीं पर कहीं स्टोर कर लिया आपने। फिर है टर्कोइज जो कलर होता है, ये इस हाइड्रोजन के बारे में बात करें तो स्पेशली मीथेन से भी आप कह सकते हैं, जो पायरोलिसिस प्रोसेस में अभी आपको बता रहा था कि जनरली जो है ये वाली जो प्रोसेस बता रहा था, इसमें पायरोलिसिस वाली जो विद्युत अपघटन के पहले वाली जो बताई थी, ये इसमें जनरली हम लोग ऑक्सीजन के एब्सेंस में जो कार्य कर रहे होते हैं तब की बात है, तो वो एक टर्कोइज जनरली वो हो गया। इसमें भी थोड़े से एमिशन कंपेरेटिवली कम है। और उसके बाद में Green Hydrogen है, जहां पर हम इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं वाटर का, लेकिन जो इसमें इलेक्ट्रिसिटी देते हैं वो रिन्यूएबल एनर्जी से देते हैं। तो इनडायरेक्टली इसमें हम लोग ओवरऑल क्या देखते हैं कि भैया कहीं ना कहीं से जो है हमारा सीओ टू का जो है वो रिलीज हुआ ही नहीं। अब देखो ना कितनी अच्छी चीज लिखी हुई है कि जितना आप इधर जाओगे जनरली तो उतना ही ग्रीन हाउस गैस जनरली आप देखोगे तो वो अपने लिए क्या है, एमिशन हाईएस्ट टू लोवेस्ट, मतलब इधर green house gas comparatively emission ज्यादा था, ज्यादा था, कम था, कम था, कम था, कम था। तो ब्राउन से ग्रीन आओगे तो green house gas emission generally जो आप देख रहे हो वो कंपेरेटिवली कम है, ठीक है, ग्रीन हाउस गैस CO2, क्योंकि ये जितना होगा उतने ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी तो टेम्परेचर बढ़ेगा, फिर वो जो आपके वो है कि दो डिग्री one point five degree centigrade से टेम्परेचर नहीं बढ़ना है, नहीं तो आइलैंड्स डूबने लगेंगे, वो इशू है। तो ऐसा ये थोड़ा सा आप याद रखना। तो मतलब सिर्फ Green Hydrogen ही नहीं होता है, ब्राउन होता है, ग्रे होता है, ब्लू होता है, टर्कोइज होता है, और भी कलर होते हैं, सबकी अलग अलग प्रक्रियाएं हैं और सब में कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली कुछ ना कुछ तो थोड़ा बहुत एमिशन हो ही रहा था, बस इसको छोड़ के। और इसका मैंने आपको बता दिया तरीका कि इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस से सीधा पानी से अलग कर देते हैं हम लोग, लेकिन उसमें जो बिजली यूज कर रहे हैं वो भी रिन्यूएबल एनर्जी से आ रही है, इसलिए इसको हम Green Hydrogen कह रहे हैं, ठीक है। अब और भी इसमें है, जैसे कोयला भी है तो ब्लैक हाइड्रोजन है, तो बिटुमिनस कोयला बहुत ज्यादा डार्क होता है, इसलिए ब्लैक हाइड्रोजन बोल सकते हो। अभी जो लिग्नाइट ब्राउन वाला मैं बता रहा था, तो कोयले भी दो रंग के होते हैं, तो ये ब्राउन हाइड्रोजन हो गया। मान लो बायोमास से आप लोग हाइड्रोजन निकाल रहे हैं तो रेड हाइड्रोजन हो गया वो, ये भी कीवर्ड याद रख सकते हैं आप, कभी प्रीलिम्स में पूछ लिया तो।
न्यूक्लियर पावर प्लांट यदि आप यूज कर रहे हैं, मतलब न्यूक्लियर एनर्जी को यूज कर रहे हैं यदि हाइड्रोजन को एलिमिनेट कर, हाइड्रोजन को प्रोडक्शन करने के लिए, तो that is pink hydrogen. Pink hydrogen word भी यूज कर सकते हैं, पिंक <coughs> न्यूक्लियर, ये ये कलर इधर दिख रहा है आपको। सोलर पावर या मिक्स एनर्जी इलेक्ट्रिकल ग्रिड, तो वो अपने लिए येलो हाइड्रोजन जनरली आप कह सकते हो, स्पेशली यदि सोलर से आप कर रहे हैं तो। या उदाहरण के तौर पे मीथेन अभी जो मैंने आपको बताया टर्कोइज कलर भी हो सकता है। या मान लो जियोलॉजिकल हाइड्रोजन है अंदर पृथ्वी पे या नेचुरली अकरिंग पहले से है, उस पर हम बात करें तो वो एक तरह से व्हाइट व्हाइट हाइड्रोजन भी आप बोल सकते हो। तो ऐसे कुछ हाइड्रोजन हैं, बट न्यूज में तो अब यही है मेन जो है, और यही इनडायरेक्टली इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एमिशन के लेवल पर बिल्कुल जीरो है, इसमें कोई CO2 जैसा एमिशन आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। सो, वही मैं आपसे कह रहा था कि इनडायरेक्टली आप लोग ऑब्जर्व करेंगे तो ग्रे हाइड्रोजन में भी CO2 निकल रहा था, फॉसिल फ्यूल, ठीक है। उसके बाद में ब्लू हाइड्रोजन में भी हमने देखा कि इसमें कैप्चर हो रही है चीजें, this is the keyword capturing. Difference कोई पूछ ले तो कि what is the difference between blue, grey and green, तो इसमें तो है ही नहीं, इसमें कैप्चर कर लिया, इसमें एमिट कर दिया, नुकसान दोनों में है, ये हमारा अल्टीमेट गोल है, ठीक है। नाउ द एप्लीकेशन पार्ट, मैंने आपसे फिर कहा एप्लीकेशन कैसे यूज हो रहा है वो एग्जाम में नहीं पूछेगा, कहां यूज हो रहा है ये जरूर पूछ सकता है। पिछले कुछ पेपर्स, न्यूज़पेपर या मतलब पिछले एग्जाम के कुछ क्वेश्चंस देखोगे तो अप्लाइड पार्ट बहुत पूछती है UPSC कि इसका इस्तेमाल और कहां कहां होता है। तो नॉर्मली हाइड्रोजन गैस का इस्तेमाल पूछ लिया किसी दिन तो फिर परेशान हो जाएंगे हम लोग। तो बहुत सारी लंबी लिस्ट है, कोशिश करें तो आप लिख सकते हैं। पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में जनरली क्या होता है कि फ्यूल की क्वालिटी को या फ्यूल को उसको अपग्रेड करने के लिए, ठीक है, अपग्रेड करने के लिए, this is the keyword, upgrading of fossil fuels, इसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। मतलब कल को सीधी बात कोई कहे कि क्या हाइड्रोजन का इस्तेमाल फॉसिल फ्यूल्स के या जो फ्यूल हम बना रहे होते हैं रिफाइनरीज के दौरान वहां पर इसका इस्तेमाल किया जाता है क्या? बिल्कुल हां किया जाता है। इसमें कई बार hydrocracking is the keyword here, hydro crack कर देना मतलब कई बार जो हाइड्रोकार्बन की एक काफी कॉम्प्लेक्स चेन जो होती है उसको ब्रेक डाउन करके जो है सिंपलर फॉर्म में लेके आने के लिए हमें हाइड्रोजन की जरूरत पड़ जाती है। तो हाइड्रोजन की आवश्यकता कल को कोई पूछे पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में है क्या? हाँ, हाइड्रोक्रैकिंग का संबंध कभी कोई पूछे तो याद रख लेना ये इसका इस्तेमाल पेट्रोकेमिकल उद्योगों में होता है, हाइड्रोजन की प्रेजेंस की बात हो रही है, ठीक है। चाहे वो हाइड्रो एल्कनाइजेशन का है, हाइड्रो सल्फर सल्फर को हटाने के लिए एक प्रोसेस है ये। तो ये इनकी ज्यादा डिटेलिंग में जाने की जरूरत नहीं, लेकिन ये कीवर्ड्स को आप याद रख सकते हैं कि इनडायरेक्टली हाइड्रोजन का इस्तेमाल पेट्रोकेमिकल उद्योगों में किया जाता है। स्टील प्रोडक्शन में, स्टील प्रोडक्शन में ये थोड़ी बात कई बार ऐसे एप्लीकेशन वाले क्वेश्चन आते हैं तो कई बार हम इसको हटा सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली क्या पढ़ते हैं, स्टील उद्योगों में तो कोयला चाहिए, लोहा चाहिए, लाइमस्टोन चाहिए, मैंगनीज चाहिए, लेकिन ध्यान रखना हाइड्रोजन का भी कहीं ना कहीं इसका इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं, और डिटेलिंग लगे तो खूब जाके आप रिसर्च कर सकते हो इसमें, बट स्टील प्रोडक्शन में इसका इस्तेमाल देखा गया है, ठीक है।
हाइड्रोजनेशन मतलब हाइड्रोजनीकरण, जिसको आप कह सकते हो कि कई बार कहीं ऐसी जरूरत हमें पड़ जाती है कि जहां पे हाइड्रोजन को जोड़ना पड़ जाता है हमें किसी के साथ। जैसे मान लीजिए उदाहरण के तौर पे अमोनिया बनाना है आपको, ठीक है। अब अमोनिया बनाना है क्योंकि कई बार इसका इस्तेमाल फिर हम फर्टिलाइजर उद्योगों में कर लेते हैं, तो अभी तक हाइड्रोजन को मिलाने का काम भी हम कर सकते हैं किसी उद्योग में। तो वही इसमें दे रहा है कि hydrogenation of N two to produce the ammonia, ammonia बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जो हैबर बॉश प्रोसेस होती है। ये थोड़ी ज्यादा केमिस्ट्री है पर मत जाना भले, पर ये नाम तो आप कम से कम पढ़ ही सकते हो ना कि हाँ अमोनीकरण या मतलब अमोनिया बनाने के लिए जो है हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जा रहा है क्या? जी हाँ, उसमें हाइड्रोजन का एडिशन करना पड़ता है हमें, इसको हम हाइड्रोजनेशन कहते हैं। हाइड्रोजनेशन शब्द आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। हैबर बॉश प्रोसेस का संबंध किससे है? क्या ऑक्सीजन बनाने से है क्या? झूठ बातें हैं, याद रखना ये अपने लिए अमोनिया प्रोडक्शन की बात कर रहा है, सो हैबर बॉश प्रोसेस को भी आप रख सकते हैं, ठीक है। कई जगह कूलेंट का इसका इस्तेमाल किया जाता है, सेमीकंडक्टर उद्योगों में जो अर्धचालक होते हैं सेमीकंडक्टर्स, ठीक है, उस उद्योगों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये भी इंडस्ट्री काफी न्यूज में रही है, तो इसको आपको पढ़ना चाहिए। रॉकेट प्रोपेलेंट, ये तो शिप इंडस्ट्रीज, रॉकेट, ये जो बड़े-बड़े जब ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है तो फिर इनमें हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है, तो शिप के लिए भी किया जाता है, ठीक है। This is the hydrogen fuel cell, ये बहुत काम की चीज है, इसको हम एंड में पढ़ेंगे। क्यों इसको क्यों एंड में पढ़ेंगे? इसलिए पढ़ेंगे, इसी से हमें कार को चलाना है, बसेस को चलाना है, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, लास्ट में आने वाली, थोड़ी देर और रुको। शील्डिंग गैस, वेल्डिंग वगैरह में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। वेल्डिंग मेथड्स आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, शील्डिंग गैस, वेल्डिंग। भैया वीडियो को भले ही पॉज कर लेना, इनको लिख लेना, मैं आपको बता रहा हूं ढूंढने पे भी चीजें तीन चार घंटे लग जाएंगे इनके एप्लीकेशन ढूंढने में हाइड्रोजन के, इसलिए कह रहा हूं आराम से एक एक हाइड्रोजन का जो एप्लीकेशन बता रहा हूं वो लिख लेना। शील्डिंग गैस, वेल्डिंग, वेल्डिंग वाली जो पैटर्न होता है वेल्डिंग में इसका यूज किया जाता है। क्रायोजेनिक रिसर्च वगैरह करनी हो आपको, मतलब मैंने आपको भी बताया कि कोल्ड टेम्परेचर्स को जब स्टडी कर रहे होते हैं तो हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है। बायोन्ट लिफ्टिंग जिसको हम उत्प्लावक भारोत्तोलन कहते हैं, बैलून्स वगैरह में यूज करते हैं हाइड्रोजन, आपने सुना होगा। तो कई बार आप देखते हैं क्योंकि इसकी डेंसिटी कंपेरेटिवली बहुत ही कम होती है, तो बायोन्ट लिफ्टिंग के लिए भी बैलून जो होते हैं, एयरशिप्स जो होती हैं हवा से ऊपर मतलब उठने वाली, तो उसमें भी हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है, काफी हल्की गैस होती है। लीक डिटेक्शन भी, मतलब कहीं से यदि लीक चेक करना हो कि लीकेजेस कहीं है क्या गैस का, तो वहां पर जो है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को मिलाकर लीक डिटेक्शन कर लिया जाता है। मत जाओ ज्यादा डिटेल में, दो दो घंटे ऐसे वेस्ट हो जाएंगे, कोई मतलब वहां तक नहीं पहुंच रहा UPSC. बेसिक बेसिक भूल जाते हैं हम लोग कि क्या यहां यूज हो, सक, हो सकता है क्या, एप्लीकेशन पार्ट, उस पर फोकस करो, ठीक है। Next one is tritium uses, मतलब जनरली ये थोड़ा सा हाइड्रोजन तीन वाली जो बात हो रही है, मींस न्यूक्लियर रिएक्टर में इनडायरेक्टली कभी कोई क्वेश्चन पूछे कि न्यूक्लियर रिएक्टर में इसका इस्तेमाल हो सकता है क्या, हाँ जी, इसका पार्ट जो है न्यूक्लियर रिएक्टर में भी इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। सो मेरी बात ध्यान से सुनना, Rocket propellant, semiconductor, coolant, hydrogen को ऐड करा दिया। स्टील प्रोडक्शन, पेट्रोकेमिकल उद्योगों में इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। हाइड्रोजन फ्यूल सेल, अभी मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा कि क्या सेल क्या होती है, कैसे बस चलेंगी, कार्स कैसे चलती हैं, उसकी सारी वर्किंग बताऊंगा। शील्डिंग गैस वेल्डिंग एजेंट की तरह इसको वेल्डिंग मेथड्स में यूज करते हैं, क्रायोजेनिक रिसर्च में यूज होता है, बायोन्ट लिफ्टिंग में, लीक डिटेक्शन में, टिटेनियम यूज मतलब न्यूक्लियर रिएक्टर्स में भी इसका इस्तेमाल करते हैं। चीजें तो वो हाइड्रोजन बॉम्ब तक चली जाती हैं। अब बात आती है, तो हालांकि आपने काफी पढ़ लिया होगा करंट अफेयर्स में नेशनल हाइड्रोजन मिशन, भाई सिंपल सी बात है, हाइड्रोजन बना रहे हैं और अब तरीका हमें चेंज करना पड़ेगा, वो भी Green Hydrogen वाला तरीका बनाना पड़ेगा। तो Green Hydrogen में अब हमने देख लिया कि जो हाइड्रोजन को अलग करने वाली प्रोसेस है, और हाइड्रोजन को एक बार अलग यदि हमने सही ढंग से कर लिया, क्योंकि अभी तक देखा, अभी तक जो चल रहा था हाइड्रोजन की जो प्रोसेस चल रही थी बनाने की, उसमें कार्बन एमिशन हो रहा था, ये बड़ी दिक्कत थी। अब हमें हाइड्रोजन को एक तो क्लीनली तरीके से बनाना भी और फिर इसको यूज कैसे करना वो भी हमने देखा कि अलग-अलग उद्योगों में इसका यूज तो है, हाइड्रोजन ऐसा नहीं कि यूज नहीं है, बहुत ज्यादा यूज देखा। और अभी कार्स कैसे चलेंगी, व्हीकल्स कैसे चलेंगे, वो भी अभी मैं बताने वाला हूं इसमें, है ना, इसलिए कहा था थोड़ा वीडियो अपना लंबा हो जाएगा, बट ठीक है। अब यहां तक की स्टोरी तो अपने को समझ में आ गई। अब नेशनल हाइड्रोजन एनर्जी मिशन का सिंपल सी बात है कि पेरिस एग्रीमेंट, पेरिस एग्रीमेंट जो नॉर्मली आप क्लाइमेट चेंज से संबंधित पढ़ते हो, इस एग्रीमेंट की एक खास बात थी कि इसके पहले जो क्योटो प्रोटोकॉल था, क्योटो प्रोटोकॉल के तहत ये बातें थी कि भाई एक तरह से टॉप टू डाउन अप्रोच था कि यूएनएफ ट्रिपल सी जो है, जो कन्वेंशन है क्लाइमेट चेंज का, उसके द्वारा देशों को बोला जाएगा कि आपको ये ये करना है, ये ये टारगेट्स हैं। पर क्योटो प्रोटोकॉल इसीलिए शायद सक्सेस भी नहीं हो पाया कि मतलब जनरली ऊपर से सब चीजें थी, थोप दी गई थी कि ये करना है, किसी ने अपनी जिम्मेदारी लेना शायद नहीं समझा होगा। इसीलिए पेरिस एग्रीमेंट दुनिया से मतलब ये बाकी चीजों से इसलिए अलग था कि यहां पर सबने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझा, ठीक है, और जिसको आप कह सकते हैं कि determined contributions, indented nationally determined contribution जो हम कहते हैं, मतलब हर देश अपने टारगेट्स खुद बताएगा, मतलब खुद आगे आके आ रहा है, मतलब डाउन टू अप अप्रोच है, ठीक है। तो ऐसे ही फिर इसीलिए हम कह रहे थे जो हमारा एम्बिशियस गोल था कि लगभग लगभग इतनी एनर्जी हमें 2022 की जनरली नॉर्मली उसको उसमें प्रोडक्शन पे लेके जाना है हमें, या नॉर्मली यदि हम लोग बात करें कि जो इंपोर्ट डिपेंडेंसी है, ये जो फॉसिल फ्यूल्स वगैरह है जनरली जब मतलब एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि उदाहरण के तौर पे अब तक जैसे हाइड्रोजन की बात कर रहे थे हम लोग, तो हाइड्रोजन बनाने के लिए हम लोगों ने कितना एमिशन किया, तो ये एमिशन को जो रोकने वाली बात थी, या आप जो कह रहे थे कि भाई साहब इनडायरेक्टली हम लोगों को जो है नेट जीरो कार्बन की तरफ जाना है। नेट जीरो कार्बन मतलब समझ रहे हैं हम लोग कि जितना हम लोग कार्बन उत्सर्जन कर रहे हैं उतना हम कहीं ना कहीं उसको वापस सिंक भी तो करा लें, वापस उसका जो है एक तरह से जीरो स्थिति पे ले आए कि जितना ऐसा नहीं, प्लीज एक बात और ध्यान रखना, नेट जीरो कार्बन एमिशन का मतलब ये मत समझ लेना कि कार्बन उत्सर्जन करना ही बंद कर दिया, जितना आप कर रहे हैं उतना वापस ले भी रहे हैं, मतलब वहां वायुमंडल में रह नहीं रहा है वो, इसका मतलब ये समझना। तो इस मिशन के तहत यही इंडिया टारगेट कर रहा है कि three fourth of its hydrogen from renewable resource 2050 तक, कि जो हाइड्रोजन बनने की जो स्थिति है उसको हमें जो है एक तरह से 2050 तक थर्ड फोर्थ जो हिस्सा है वो रिन्यूएबल रिसोर्स है, मतलब Green Hydrogen बनाना इनडायरेक्टली ये है कि हाइड्रोजन बनाते समय के जो एमिशन निकल रहा है वो बहुत दिक्कत कर रहा है, जो अभी तक मैंने आपको बताया अलग अलग उसमें। इसके बाद में बेसिक यही कह रहे हैं कि धीरे धीरे जो पोटेंशियल फ्यूल है हमारा वो generally fossil fuel of course यदि हम लोग देखें तो उसको हमें रिप्लेस करना है, क्योंकि इनडायरेक्टली उनका भी इस्तेमाल वो भी तो CO2 को उत्सर्जन कर ही रहा है। तो हाइड्रोजन को बनाना और उसको यूज करना, ये दोनों का उद्देश्य इस एनर्जी मिशन में रहेगा, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना। और इसके बाद यदि हम लोग कहें तो 2030 तक 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी जो है हमें एक टारगेट दिया गया है कि मतलब टारगेट लिया गया है इस तरह से कि भाई इस पे पहुंचना है। तो इस मिशन का तहत ही यह है कि भाई प्रोडक्शन के दौरान जो CO2 emission है उसको हमें थोड़ा रोक दें, और हाइड्रोजन जब बन रहा है तो उसका इस्तेमाल भी हमें करना है, ताकि हम जो कन्वेंशनल फॉसिल फ्यूल्स हैं उनको हम लोग एक तरह से कह सकते हैं कि रिप्लेस कर सकें। वो रिप्लेस करना एक बहुत बड़ा हमारा एक मिशन की तरह है। एक काम की चीज और है, हाइड्रोजन इकोनॉमी आउटलुक रिपोर्ट है सर, ये हाइड्रोजन इकोनॉमी आउटलुक रिपोर्ट, ये कोई पूछ सकता है एग्जाम में। तो ये एक स्टडी पब्लिश हुई है रिपोर्ट की तरह, जो कि किसके द्वारा, ब्लूमबर्ग, ठीक है, ब्लूमबर्ग ये याद रख लेना, ये काफी बड़ा जो है नेटवर्क है, इसको आप थोड़ा और रिसर्च कर सकते हैं इंटरनेट पे। ब्लूमबर्ग के द्वारा ये दिया गया था और इसमें यह था कि लगभग लगभग यदि आपने हाइड्रोजन का इस्तेमाल सही ढंग से शुरू कर दिया तो ये 2050 तक लगभग 34% CO2 जो है एमिशन को रोक देगा, CO2 emission को कम कर देगा 34%, बहुत होता है। मतलब देखो ना, हाइड्रोजन को बनाने के लिए, निकालने के लिए कितना ज्यादा उत्सर्जन हो रहा था। अब तक तो हम ये सोचते थे कि थर्मल पावर प्लांट प्रदूषण कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, लेकिन हाइड्रोजन को बनाना भी जो है बहुत बड़ा प्रदूषण का कारक बन सकता है। पर इसीलिए हमें फिर Green Hydrogen पे हम लोग आए, ठीक है, कि इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं तो हम लोग कैसे भी, जिसको आप कह सकते हैं कि रिन्यूएबल एनर्जी का यूज करके जो है हाइड्रोजन को अलग करिए ना। अब हाइड्रोजन अलग हो गया, अब हमारे इन व्हीकल्स पे हम कैसे फ्यूल अप करेंगे उसको, या कैसे हम हमारे जो फॉसिल फ्यूल हैं उनको कैसे रिप्लेस कर सकता है हाइड्रोजन, उसको हम लोग देखेंगे। पॉलिसी भी रिसेंटली आई थी, हालांकि अब आप लोगों ने काफी डिटेल में पढ़ लिया होगा अब तक। पॉलिसी में भी ये चीज बताई गई थी कि यदि आ, कोई सप्लायर मान लीजिए उदाहरण के तौर पे किसी दूसरे स्टेट में दूसरे स्टेट में बिजली दे रहा है, ठीक है, मान लीजिए राजस्थान में आपने बिजली बनाई और वो बिजली जो है, अब जैसे मान लो आज राजस्थान में बिजली बन रही है, किसी दूसरे राज्य में भेजना है उसको, तो वो ट्रांसमिशन चार्ज लगता है। तो अब सरकार ये कह रही है कि यदि किसी दूसरे राज्य में आप हाइड्रोजन बनाने वाले प्लांट में बिजली दे रहे हो और ये बिजली जो दे रहे हो वो किसी रिन्यूएबल तरीके से आ रही है, तो उसके लिए ट्रांसमिशन चार्ज बिल्कुल नहीं लगेगा। लगभग इन्होंने जो समय दिया है वो 25 साल तक का दिया है कि 25 साल तक जो ट्रांसमिशन चार्ज है वो वेव ऑफ कर दिया जाएगा यदि 30 जून 2025 के पहले यदि आपने रिन्यूएबल एनर्जी से देना शुरू कर दिया। मतलब क्या कि आप मान लीजिए सप्लायर हैं बिजली के, और बिजली के सप्लायर आप बिजली किसको दे रहे हैं, हाइड्रोजन प्लांट को। हाइड्रोजन प्लांट को क्यों? क्योंकि वो इलेक्ट्रोलिसिस कराना है ना आपको, पानी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग कराना है। अब सरकार ये कह रही है कि आप बिजली एज अ बिजली जब दे रहे हो तो बिजली जब आप दोगे, यदि वो बिजली रिन्यूएबल एनर्जी से बनी है, कि मान लो आपने एक सोलर पावर प्लांट लगा दिया राजस्थान में और उससे एक तरह से आप भेज रहे हो, तो वो जो ट्रांसमिशन चार्ज लगेगा इंटरस्टेट राज्यों में लगता है, तो वो 25 सालों के लिए माफ रहेगा। मतलब एक तरह से मोटिवेट हो रही हैं चीजें, बेनिफिट वाली बात है, ये बढ़ावा मिल रहा है, ठीक है। तो एक ये ऐसी पॉलिसी का जो निर्माण किया गया, और एग्जाम मेंस में पूछा जा सकता है कि ये किस तरह से इंपैक्ट करेगा, तो ऑफकोर्स बढ़ावा देगा कि उधर भी Green Hydrogen का बने और इधर भी रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्स बढ़ रहा है, ठीक है। दूसरी चीज इसमें ऐसी भी थी कि मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी अपने पास ज्यादा हो गई, मान लो उसके पास, मान के चलिए कि उन्होंने कहा कि भाई 4-5 दिन हमें जो है इलेक्ट्रोलिसिस की अभी जरूरत नहीं है, हाइड्रोजन काफी है और तो इतनी ज्यादा बिजली हम क्या करेंगे, तो उस बिजली को आप डिस्कॉम पे भेज सकते हो। मतलब जो उस स्टेट में, उस रीजन में जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज होती हैं, डिस्ट्रीब्यूशन डिस्कॉम्स क्या होती हैं, जो आपके घर बिजली पहुंचा रही होती है, वायर मीटरिंग और बिल बनाना, और जैसे कई बार कि टाटा ग्रुप से आए हम लोग बिल लेने जैसे आ जाते हैं कई बार, तो उन कंपनीज को भी आप दे सकते हो और फिर वापस भी ले सकते हो। तो ऐसा नहीं कि वो वेस्ट हो जाएगी या एनर्जी, उसको देने का भी एक प्रावधान रखा गया है। तो उसमें जनरली ये है कि उदाहरण के तौर पे यहाँ पर जनरली इन्होंने यही बात की है कि लगभग लगभग manufacture can bank his unconsumed renewable power up to 30 days with the distribution company and take it back when required, कि जब जरूरत पड़ेगी तो दे दो और वापस ले लो, 30 दिन तक का इसमें समय दे दिया गया है, ठीक है। तो ये भी एक अच्छी चीज थी। उसके बाद में इन्होंने ये भी कहा था कि मान लीजिए ग्रीन हाइड्रोजन अमोनिया यदि आप बना रहे हैं, अब इनका यूज भी होता है फर्टिलाइजर वगैरह इंडस्ट्री में, तो पोर्ट्स वगैरह के आसपास यदि आपको उसको स्टोरेज कराना है तो बंकर्स वगैरह आप बना सकते हैं, इसके लिए पोर्ट अथॉरिटी जो है जगह भी प्रोवाइड करेगी। तो बहुत सारी ऐसी बहुत सारी चीजें जो हैं उस उसके बाद में जो एक तरह से जो प्रोसेस थी कागजी कार्रवाई वगैरह, इन पर भी काफी काम किया गया है कि ज्यादा लेट लतीफी ना हो इन चीजों में, तो सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम की जैसी व्यवस्था को जो है बढ़ावा दिया गया। तो इस तरह की पॉलिसीज से नो डाउट हाइड्रोजन की स्थिति को जो है बढ़ावा देखने को मिलने वाला है। मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट, कार कैसे चलेगी? देखो सर सिंपल सी बात है, कार में लगेगी मोटर और ये मोटर चलेगी बिजली से। बिजली से मतलब इसको चाहिए करंट, तभी तो घूम पाएंगे। अब तक क्या था, अब तक ये था कि इलेक्ट्रिक व्हीकल आएगा, इलेक्ट्रिक व्हीकल आएगा, अब लिथियम आयन बैटरी लगाएंगे, पर लिथियम आयन बैटरी को चाहिए चार्जिंग। अब चार्जिंग में और फिर वो भारी भी है, कहाँ से लाओगे लिथियम? इसलिए ये एक गेम चेंजिंग पैटर्न बन सकता है। क्यों? अब हाइड्रोजन से आपको चलाना है कि आप ये गाड़ी को चलाना है, तो प्रोसेस क्या है, बहुत सिंपल है।
हाइड्रोजन तो हमने बनाई ली अभी Green Hydrogen, तो बिल्कुल नेट एमिशन से Green Hydrogen तैयार कर ली, टैंक लगा दिया गाड़ी में, गाड़ी में हाइड्रोजन फ्यूल अप करा ली, पाँच मिनट लगते हैं फ्यूल अप हो जाएगा हाइड्रोजन। अब हाइड्रोजन क्या करेगा, हमने एक फ्यूल सेल लगा के रखा है, जैसे लिथियम आयन बैटरी लगाएँगे वैसे हमें एक फ्यूल सेल लगा के रखा। अब ये सेल कोई ऐसा सेल नहीं कि रिचार्ज वाला सेल है, ये सेल प्रैक्टिकली मैं बताऊँ तो गैस को करंट में कन्वर्ट कर रहा है। आई रिपीट, गैस को करंट में, और यही चीज बस चाहिए मुझे, तो मुझे लिथियम आयन बैटरी की भी जरूरत नहीं फिर तो। तो इस गैस, जैसे ये गैस इस फ्यूल सेल में जाती है तो ये करंट का फॉर्मेशन बना, मतलब करंट को जो है सप्लाई कर देती है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी बना के देती है। अब होता क्या है बता देता हूं। ये फ्यूल सेल है, पहले शायद हो सकता है कि कुछ समय आपको इसको देखने में लग जाए, पहले देख लीजिए आप आराम से, हाँ वो ज्यादा जरूरी है, पहले देख लो आप लोग, फिर क्या मैं तो पढ़ाता रहूँगा। <coughs> ये लाइट है, बिजली है जो दिखा रहा है आपको, ठीक है। हाइड्रोजन दिया आपने वो टैंक से, अब हमने क्या किया है, अंदर एक एनोड और एक कैथोड लगा के रखा है, ठीक है। अब होता यह है कि जैसे ही आप इसमें हाइड्रोजन प्रवेश करेगा, बीच में एक मेम्ब्रेन है, अब हाइड्रोजन जब प्रवेश करेगा तो इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज जो है अलग-अलग होंगे। पॉजिटिव तो ठीक है इस जनरली मेम्ब्रेन से इस साइड आ जाएगा, लेकिन जो रिमेनिंग बच जाता है इसके अंदर वो बच जाएगा माइनस, मतलब क्या माइनस इन द सेंस कि इलेक्ट्रॉन, ये एक तरह से पॉजिटिव वाला इस पॉइंट पे इधर आ जाता है और ये मेम्ब्रेन से इलेक्ट्रॉन चार्ज जो है पार्टिकल वो पास नहीं कर पाता। ये पूरा एक सिस्टम है, ज्यादा डिटेल में जाएँगे तो आवश्यकता है भी नहीं। बेसिक अपने को याद रखना है कि एक फ्यूल सेल है, वो जो लिथियम आयन बैटरी का एक बहुत बढ़िया रिप्लेसमेंट है। हाइड्रोजन डाल रहे हो आप, नेगेटिव चार्ज यहीं रह गया, पॉजिटिव इस साइड आ गया, ठीक है। अब ये नेगेटिव क्या है, करंट है, पर अब इसको तो पॉजिटिव की तरफ तो दौड़ेगा ये, पर ये क्या है कि यहाँ बीच में मेम्ब्रेन है तो इधर तो जा नहीं पा रहा है, तो फिर कहाँ से जाएगा। तो ये नेगेटिव चार्ज जो है इसका एक अलग रास्ता बना दिया अपन ने, पर ये जो रास्ता था ये बिजली का रास्ता था, ये यहाँ से इसने इलेक्ट्रिसिटी बना दी। अब जो जरूरत थी वो इलेक्ट्रिसिटी बन गई, बाकी इधर भी चला गया, मान लो ये इधर चला भी गया थोड़ा बहुत, तो यहाँ चला जाएगा, तो यहाँ पहले से प्लस था, करंट यहाँ पहुँच ही गया है, मतलब वापस हाइड्रोजन बन जाएगा ये, तो हाइड्रोजन तो बन गया, लेकिन उसके साथ में, उसके साथ में ध्यान से देखना, उसके साथ में जनरली ऑक्सीजन भी आ रहा था, इधर ऑक्सीजन भी आ रहा था, एयर जो हम लोग ले रहे थे, मतलब एक इसमें जनरली ऑक्सीजन का भी पैटर्न रहता है। अब हुआ कुछ नहीं, बस सिंपल सी बात है, एच टू भी हो गया और ऑक्सीजन भी आ गया, पानी बाहर जनरली आ जाएगा एज अ वाटर वेपर। मतलब बहुत सिंपल सी बात थी इसमें कि एक ऐसी प्रोसेस है। अब मैं इसको डायग्राम से आपको इसमें और एक बार क्लियर कर देता हूं, देखना पहले आप सिंबल्स देख लो।
येलो जो है वो करंट है, ठीक है, और लाल जो है वो हाइड्रोजन है। ध्यान देना है ना, लाल हाइड्रोजन है और ये येलो इलेक्ट्रॉन है। ये ऐसे ही जाएगा, देखो अंदर जा रहा है तो ये येलो इसमें सेपरेट हो गया, येलो ऊपर चला गया, ये देखो, ठीक है। और ग्रीन वाला जो है प्रोटॉन वो पॉजिटिव इस साइड आ रहा है, ग्रीन वाले को देखो पॉजिटिव इधर आ रहा है, फिर से देखना, ये आया येलो ऊपर निकल गया, करंट माइनस इस रास्ते से आ गया और पॉजिटिव इस रास्ते से आ गया। तो करंट को हमने अलग कर दिया नेगेटिव चार्ज को, और वापस यदि जुड़ भी जाएगा तो यहाँ H2 तो बन ही जाएगा ये, और ऑक्सीजन आ ही रहा है तो ये पानी के साथ बन के बाहर, तो कोई चीज स्टोरेज भी नहीं हो रही है, करंट भी बन रहा है। मतलब ये एक प्रोसेस है, इससे कोई वैसे कोई पूछ नहीं रहा आपसे, बस मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि इसके अंदर ये जो व्यवस्था है कि गैस आपने हाइड्रोजन तो बनाई ली थी, वो जैसे ही जाएगी इसका नेगेटिव चार्ज पार्टिकल जो है इस पे पहुंच जाएगा इधर से और इसको मोटर को चला देगा और वापस जो है यहाँ से हाइड्रोजन की गैस के जो जनरली पैटर्न, अच्छा वाटर का भी पैटर्न जो है इसमें बाहर की तरफ निकल आएगा। सो इनडायरेक्टली यदि हम लोग देखें तो ये जो फ्यूल सेल है, फ्यूल सेल है ये इनडायरेक्टली करंट का निर्माण कर रहा है जो इस मोटर को चला कर देगा। तो इनडायरेक्टली करंट का निर्माण हमने हाइड्रोजन से कर रहे हैं तो ये फ्यूल सेल का इस्तेमाल हो जाएगा। अब पूरे सिस्टम को देखो कितना जबरदस्त कनेक्ट हो रहा है ये, कि अब तक हाइड्रोजन को अलग करने के लिए जो प्रोसेस अपना रहे थे उसमें कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा था, अब उसको बंद करा के इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस से मैंने Green Hydrogen का निर्माण करा। अब Green Hydrogen का जब मैंने निर्माण करा तो मैंने फ्यूल सेल की मदद से उसमें इलेक्ट्रिक करंट जो है जनरेट करवा दिया। उससे मैं जो मोटर्स हैं वो चलाकर और अपनी जितने भी ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है उसको आगे बढ़ा सकता हूँ, ठीक है। तो इस पूरे उसमें हाइड्रोजन क्या है, Green Hydrogen kya hai और अलग टाइप के हाइड्रोजन क्या होते हैं, उसका एप्लीकेशन, उसका यूसेज, ठीक है, अलग कैसे कैसे बन होता था अब तक फॉसिल फ्यूल से और ये कैसे अलग है, Green Hydrogen kya hai, सब कुछ मैंने बताया है। कहीं कहीं बीच में दिक्कत भी हो एक बार वीडियो को पॉज करना आराम से और हर चीज़ कंटेंट को लिख लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Channel उसको ज्वाइन कर लेना, वहाँ ये पीडीएफ भी मैं दे दूंगा। दूसरी बात, ये स्लाइड बहुत ज़्यादा काम की है, इसमें बहुत एक्सट्रीम डिटेल्स हैं, ये ज़्यादा मैं नहीं कहूँगा कि कुछ इसमें जाके हम पढ़ें, लेकिन कभी-कभी UPSC प्रीलिम्स में ना चीज़ें डरा सकती हैं, तो प्रीलिम्स में डायरेक्ट आ सकता है कि हाइड्रोजन प्रोडक्शन की मेथड्स क्या-क्या हो सकती है। तो methane, partial oxidation, plasma reforming, coal, ये पेट्रोलियम कोक, ये तो तरीके थे ही मीथेन से जनरली आप जो कर रहे थे। पानी से इलेक्ट्रोलिसिस है, और भी चीजें कभी धोखा में आ जाए कि हाइड्रोजन प्रोडक्शन मेथड में radiolysis, thermolysis, thermochemical, ferrosilicon method, photobiological water splitting, photocatalytic water splitting, bio hydrogen routes, nano galvanic aluminium alloy powder, ये एलॉय पाउडर, ये कई बार ऐसे टर्म्स आपको कई बार मिलेंगे एग्जाम में, पहली बार जो आते हैं ना एकदम पहली बार जो आते हैं एग्जाम में क्वेश्चन, वो इस तरह के मिलेंगे यहां से। तो इस स्लाइड को ना आराम से देखो और उनको नोट डाउन कर लो, एक दो बार पढ़ना समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसकी डिटेलिंग में मत जाना, फिर तो कहीं के कहीं निकल जाएंगे हम, फिर रिसर्च करने बैठ जाओ फिर तो। मैं नहीं तो चाहता था हम इसकी डिटेलिंग खूब कर ले, पर कोई सेंस नहीं है।
कई बार ये प्रोसेस थोड़ा सा याद रख लेना कि यार इनका संबंध, तीन चार बार पढ़ोगे ना तो समझ में आ जाएगी, इनका संबंध इनडायरेक्टली जो है हाइड्रोजन प्रोडक्शन से। देखो समय की जो मांग है ना वैसा काम करो, नहीं तो इसमें रिसर्च करने बैठोगे तो खूब मिल जाएगा, जरा गूगल पर डालोगे दस चीजें मिल जाएंगी, पर काम की चीज क्या है, इनडायरेक्टली बन क्या रहा है हाइड्रोजन। तो मन करे तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये रही पूरी स्टोरी हाइड्रोजन के बारे में। वीडियो कैसा लगा जरूर बताना सब लोग कमेंट में, ठीक है। और अनअकैडमी का ये टेस्ट जरूर दे लीजिएगा, और जब भी आपको Subscription लें, मेरा पढ़ाना आपको समझ में आता है तो you can use the code S G Y T live, S G Y T one zero, जो भी आप यूज करें इससे डिस्काउंट मिल जाएगा। कमेंट में Telegram Channel भी है, उसको ज्वाइन करो, वहां भी PDFs में दे दूंगा। Thank you so much, मिलते हैं अगले लेसन में। Good bye.